सारे लोग जो होते हैं ना, जो जिम जिम वाले कल्चर से वाकिफ़ नहीं होते हैं, उनको लगता है जिम जाने का मतलब होता है भाई कि भाई मैं तो बस एक्सरसाइज करने जा रहा हूँ और वहाँ पे जाके बहन दो हफ़्ते में हो जाएगी बॉडी। मेरा एक दोस्त है, आप जानते हो उसका नाम बप्पा। बप्पा के पास सही में बताऊँ ना, कोई सपोर्ट ना हो ज़िंदगी में, फाइनेंशियल, फिजिक मतलब इमोशनल, कोई सपोर्ट ना हो। उसकी जिम की मेंबरशिप साल की हमेशा पड़ी रहती है भाई एक जिम में, बस पड़ी रहती है। पता नहीं कैसे मैजिकली हर साल उससे मैं बस पूछता हूँ भाई जिम एक साथ करें, तो मेरे को दो चार जिमों के नाम गिनवा देता है, भाई इसमें आ जा, इसमें आ जा। और बहन वो एक से एक जिम ऐसा है ना भाई, मतलब मैं, मैंने ना एक बारी बप्पा के उस वाले जिम में मैं गया था, वहाँ पे बहन चोद बताऊँ क्या, वहाँ पे लोगों को लगता है कि बदतमीजी उनका हक है। मतलब मिड रैप होता है ना, मिड रैप, रैप करा है मैंने दो मिनट के लिए नीचे रखा है बहनचोद की वो जो प्लेट होती है जिससे बाइसेप कर्ल करते हैं, प्लेट नहीं होती वो जो रॉड होती है बाइसेप कर्ल के लिए, वो मैंने करी, नीचे रखी दो मिनट के लिए, है ना, कि बहनचोद पॉज कर रहा हूँ, वेट वेट हटाऊँगा। भाई बंदा आया साइड से सारी प्लेटें लेके चला गया और कहता, मैंने बोला भाई क्या हो गया, कहता ऑल्टरनेट कर रहे हैं। अबे ऑल्टरनेट, मेरे को भी लगा भाई कि ये किसने रूल बनाया कि ऑल्टरनेट अगर एक्सरसाइज होगी तो सिर्फ और सिर्फ मशीन की या फिर जो रॉड है, ऑल्टरनेट में वेट क्यों नहीं इंक्लूडेड है। अब उस जिम में ना मेरे को भैंचोद आते थे ऐसे फिलोसॉफिकल क्वेश्चन, क्योंकि लोग ऐसी चीजों को चैलेंज करते थे, वहाँ पे थिंकर्स आते थे, वहाँ पे लोग ताकत यूज करने से पहले अपना दिमाग उपयोग करते थे भाई। बट उस जिम में ना भाई, मतलब ये ना बताऊं, वैसे वाले जिम होते हैं मार्केट के बैक साइड पे, मेरे को आज तक समझ में नहीं आया भाई, जिम, पेंट की दुकान, बैंक, ये मतलब सारी जगह है ना मार्केटों के, मतलब थोड़े से वो वाले इलाके में होती है जहाँ पे पार्किंग कोई है नहीं, वहाँ पे आसपास ज्यादा लोग नहीं आते। कभी भी जिम ना मैंने ऐसी जगहों पे नहीं देखा है जहाँ पे भैंचोद हाँ भाई आसपास चहल पहल है, लोग वोग जा रहे हैं, नहीं भाई जिम वहाँ पे ही होता है भैंचोद जहाँ सन्नाटा। हाँ भाई बहुत स्केची जगहों पे होते हैं भाई सारे जिम, बहुत स्केची। मेरे को याद है भाई मेरा पहला जो जिम था ना वो था उनतीस की मार्केट में, पार्किंग के जस्ट साथ में। भाई वहाँ पे ना क्या होता था, लोग एक्सरसाइज करते थे, एक्सरसाइज करने के बाद जिम की छत पे जाके सिगरेट फूकते थे और जितनी भी स्मेल होती थी ना वो ना मतलब खिड़की से अंदर आती थी, पूरे पूरे जिम में बहन जो सिगरेट की स्मेल, ब्लू रे वाला जिम था ये। किस एज स्टार्ट किया था भाई? मैं मैं ना भाई मेरे को तो पता नहीं भाई मेरे घर पे क्या सीन था बहन चोद, मैं ना पढ़ाई में तेज नहीं था भाई, जेन्युइनली बोल रहा हूँ। बहुत सारे लड़के ना पढ़ाई में तेज नहीं होते हैं, तो ना पता नहीं घर वालों को ऐसा लगता है इन लोगों को कि बहन चोद अगर ये पढ़ाई में तेज नहीं है ना, इसको और कुछ मत करने दो भाई, भाई तू और कुछ मत कर भाई, मैं हाथ जोड़ता हूँ गूगल प्लीज और कुछ मत करो गूगल। भाई मेरे को ये लॉजिक समझ नहीं आता कि इसके नंबर नहीं आते तो ये मोटा होगा, अब तू मोटा हो, तेरे नंबर नहीं आते ना तो अब तू मोटा हो। मैंने बोला कि भाई ठीक है भाई नंबर नहीं आ रहे ये वो ठीक है, मैं तो फिर मेरे को बताऊँ क्या करना पड़ता था, पार्कों में जाके भागना पड़ता था, क्योंकि घर वाले बोलते थे नहीं जिम क्यों जाना तुम्हें, बस ये टाइम वेस्ट करो है ना, जिम जाओ ये सब करो, पढ़ाई तो करनी नहीं। फिर मैं बस पढ़, फिर मैं घर पे पढ़ गया, पढ़ गया, फिर मैं घर पे फिर मोटा हो गया।
ये बस घर में पड़े रहते हैं, मोटे होते रहते हैं। बोला, ठीक है भाई। फिर मैं पार्कों में जाके भागने लग गया। ये आवारागर्दी करते हैं। मैं सोचा भाई, फिर मैं क्या करूँ? मैं घर पे एक्सरसाइज करनी स्टार्ट कर दी। मैं घर पे एक्सरसाइज करनी स्टार्ट कर दी, ये उधम मचाते हैं। अब नौवीं दसवीं के लिए लड़के के लिए ना भाई, ये चीज़ ना बड़ी वैसी होती है। उसको ऐसा लगता है, नहीं भाई, मेरे को ना कुछ ऐसा करना है कि भाई अपना घर वाले चेंज हो जाए भाई, उनको ऐसा लगे, नहीं भाई this move bro this move I am telling you bro this this song will change the fucking scene वीरे। तुम्हारे दिमाग में ना ऐसी चीज़ें आती हैं, भाई अब ना मैं ऐसा कुछ करूँगा कि घर वालों को लगेगा fuck bro he played but the thing is तुम चाहे कुछ भी कर लो भाई। Sometimes your parents just like to fuck with you, man. Sometimes they just like to fuck with you. अब मैं देखता हूँ कि भैंचो मेरा जो छोटा भाई है नंबर ठीक ठाक आते हैं। भाई वो जिम जा रहा सब कुछ कर रहा सब कुछ कर रहा। मैं मैं एक दिन ना बस ऐसे ही आया और मैं बस बैठ गया। यार पहले लड़के से ज़्यादा प्यार नहीं करते हैं। क्यों मिल रहा भाई इसे ये सब? बच्चे होते हैं ना उनको भाई शुरू शुरू में लगता है मेरे छोटे भाई को ज़्यादा प्यार मिलता है मेरे को तो मिला नहीं। भाई मैं ग्यारहवीं में आके ये सब सोच रहा हूँ भाई। ये सब क्या है भाई? और साले का नाम भी जॉय रखा है भाई। समझ रहे हो कि इस लड़के से हमारी ज़िंदगी में खुशी आई है। मेरा नाम गुग्गुल। तुम्हारे को पता मेरा नाम गुग्गुल कैसे पड़ा? मैं जब पैदा हुआ था ना, उस रूम में एक और बच्चा पैदा हुआ था, वो बंगाली था। उस उस बच्चे का बड़ा भाई था एक। उस बच्चे के बड़े भाई का नाम था डुडुल। मतलब ओ वाह क्या बढ़िया नाम है डुडुल। अच्छा हमारा गूगल। सोचा भी नहीं भाई पेट नेम के लिए गूगल रख दिया भाई। तो ना बहुत सारे ऐसे हाउस होल्ड होते हैं भाई, जहाँ पे आपको लगता है कि यार आप एक्सरसाइज करना कुछ गलत बात है क्या? खराब चीज़ है क्या? कि अगर बहुत सारे हाउस होल्ड ऐसे होते हैं ना, वो मतलब अभी भी जिम को ऐसे देखते हैं कि नहीं भाई, यहाँ पे तो जाके लड़के बिगड़ते हैं। बट भाई मेरा घर भी वैसा नहीं था भाई। मेरे पापा भाई बॉडी बिल्डर हैं। तो मैं सोच, भाई मेरे साथ प्रैंक कर रहे हैं क्या ये लोग? <laughs> मेरे साथ प्रैंक कर रहे हैं क्या? बट फिर ना मेरे को समझ में आया भाई कि ये मेरे को क्यों नहीं जाने देते थे जिम। मैं ना पढ़ाई में ठीक नहीं था, ठीक है? और उनको लगता था कि मैं ना भागता हूँ पढ़ाई से, कि मैं ट्यूशन बंक कर लिए, ये कर लिया। तो उन्होंने, उनको लगता था कि अगर ये कुछ भी मांगने आएगा ना हमसे, हम इससे लेंगे बदला। अब मेरे को समझ में आता है, क्योंकि मैं भी यही करूँगा भाई अपने बच्चे के साथ में। तूने ट्यूशन बंक करी ना, तूने स्कूल नहीं गया ना, मैं पैसे भरे थे। अच्छा तेरे को ये चाहिए, मैं नहीं दे रहा, मैं दे ही नहीं रहा, मैं नहीं दे रहा। पर ना ऐसे जो माँ बाप होते हैं ना, फिर उनको भी लगता है भाई बड़े होके, यार मैं वृद्धाश्रम में क्या कर रहा हूँ? <laughs> बट मैं ना तुम लोगों को बता रहा हूँ, तुम्हारे को जिम विम करना है, एक्सरसाइज करनी है, ये सब कुछ करना है, first first you have to find calisthenics जो कैलिस्थेनिक्स जो होती है ना, वो सबसे बेस्ट चीज़ है भाई। मुझे लगता है भाई calisthenics is very slept on in our society, क्योंकि ये एक वो स्टिग्मा बन चुका है, ये तो मंकी बार तो बच्चों के लिए होता है, है ना? और लगता भी है भाई, कोई लड़का जा रहा भाई बीस पच्चीस का भैंचो जॉब वॉब छोड़ के आ रहा है, ग्यारहवीं बारहवीं का बड़ा लड़का भैंचो जाके कर रहा, पुल अप मार रहा भाई, सारे बच्चे ऐसे देख रहे हैं।
भैया गुलाटी मार लेते हो। एक्सरसाइज की तरह तो देखते ही नहीं है ना वहाँ पे। कैलिस्थेनिक्स तो वही हो गया। भाई अब ये ना भैया स्टंट मारेंगे। भाई अब ये बंदा स्टंट मारेगा, देख। हमारे यहाँ पे ना मतलब फिर क्या होता है ना, जो बच्चे होते हैं, क्योंकि उनको एक्सेस नहीं मिल पाता जिम विम का, क्योंकि है एक स्टिग्मा भाई कि मतलब बिगड़ जाएगा। जिम जा रहा लड़का, वो हाथ से छूट जाएगा, वो इन सब चीज़ों में लग जाएगा, वो बहन जो पढ़ाई छोड़ देगा, वो सिर्फ़ सारा पैसा फूक देगा, जो बहुत सच बात है, बहुत सच बात है ये, कि होता है ये। But the only way to win the game is to not play the game at all. If you want to defeat them at their game, don't play the game. Oh, you can not go to the gym, कोई नहीं भाई, पार्क जाओ, पुशअप लगा लिए बीस तीस, ओ बहन चो पतले भी हो गए, खाना छोड़ दिया, बन गई बॉडी, मोटे से एकदम से पतले हुए, बहन बूब्स लटक रहे हैं भाई, boobs, skinny boobs. Open gym park, हाँ भाई ओपन जिम पार्क भाई, जब मैं एट्थ में था ओपन जिम पार्क जैसा कोई कॉन्सेप्ट था ही नहीं भाई। वहां पे होता था स्लाइड, मंकी बार और एक वो झूला दे दो, बस ये ये तीनों में एक्सरसाइज करनी पड़ती थी। ओपन जिम का कॉन्सेप्ट तो बहुत रिसेंटली आया भाई 2016-15 में। भाई ऐसे हुए, एक दिन हम सारे बैठे हुए थे, एक लड़का बोलता भाई तू तो फालतू में बहनचो जिम विम जाता भाई, बहनचो फ्री में बना रहे लड़के आजकल बॉडी है। हाँ भाई, तो हाँ चल बहन के लोड़े तेरे को दिखाऊं। मैं बोला हाँ भाई लेकर चल भाई। ये लेकर जाता है हमारे को टाउन पार्क। टाउन पार्क में और, और तुम्हारा पता ओपन जिम क्या होता है? दो चक्के लगा लिए उस पर ऐसे ऐसे कर रहे हैं अंकल। एक वो क्रॉस ट्रेनर के नाम पे बंद औरतें ऐसे ऐसे कर रही हैं। कुछ कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं भाई। झूला झूला बना दिया भाई उसे। बच्चे एक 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 वाले पैडल पे दो, बच्चों के दो पैर हैं, वो बस ऐसे ऐसे हो रहा है। ये ये है ओपन जिम भाई इसमें तो। और एक वो जो होती है ना इनकी मतलब चेस्ट और बैक की हर सारी एक्सरसाइज, पर ये सारी की सारी एक्सरसाइज ऐसी होती है भाई, तुम एक बारी कर दो भाई दो नट गिर गए, एक इधर एक उधर। तुम ज्यादा एक्सरसाइज करो तो बहनचोद वो आ जाएगा गार्ड, मत करो टूट जाएगा। तो ये क्या है, सजाने के लिए रखा है? और भाई सही बताऊं ना, जिम के बाहर अगर तुम्हारे को सही में इंडिया में कुछ करना है, तुम नए पार्क में अगर चले गए भागने के लिए, एक अंकल आ ही जाएंगे, कहाँ रहते हो? ये बहनचोद हर अंकल को ऐसा क्यों लगता है जो लड़का आया है इस गली में वो रैकी करने आया चोरी की है? इन पर काम तो होता नहीं, इनको लगता है जो बंदा दिख गया हाँ भाई ये रैकी मारने आया भाई, ये करेगा बहनचोद डकैती करेगा भाई घर में। तो भाई तुम्हारे को बताऊं क्या करना है, तुम्हारे को ये सब चीजें दिमाग में रखनी होगी जब तुम अपनी ये फिटनेस जर्नी स्टार्ट करते हो। Fitness journey is not about only like burning calories, going to the gym regularly. भाई ये सब कुछ चीजें होंगी तुम्हारे साथ छोटी मोटी। तुम ऐसे जिम्स में जाओगे जहां पे तुम जाओगे और देखोगे ट्रेडमिल जैसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, और तुम सोच रहे हो ये बहनचोद इतने सारे लोग अंदर बाहर क्यों कर रहे हैं जिम से। बहनचोद वो अंदर बाहर नहीं कर रहे, वो सीढ़ियों ऊपर नीचे चढ़े जा रहे हैं सारे एक से एक लाइन पे। कह रहे इंकलाइन पे चढ़ रहा हूँ भाई, इंकलाइन इंकलाइन। भाई मैं, तुम लोग मानोगे नहीं भाई, मेरा जो बीच में मेरा जो सेक, सेकंड जिम था उनतीस में, वहां पे ना रोप्स लगी थी।
जिम छोटा है, कसम से कह रहा हूँ, जिम छोटा है, एक बंदा रोप स्टार्ट करने लगता है ना, सारे लोग उसे देखते हैं। हाँ भाई तुम कर लो कर लो भाई तुम, सारे लोग हाँ भाई तुम कर लो। पाँच लोगों की एक्सरसाइज रुकती थी उस एक बंदे की रोप्स की वजह से। ये हालत है भाई। और तुम्हारे को ना बहुत दिक्कत आएगी भाई, तुम जैसे जिम विम में जाते हो एंड एवरीथिंग, तुम्हारे को लगेगा कि हाँ पहले तो तुम्हारे साथ में ना ऐसी चीज़ें बोली जाएँगी, भाई हमारा तो फुली फर्निश्ड है, आपको सोना लेना है, सोना, हाँ तो हमारा जो वॉशरूम है हम लोग उसमें स्टीमर ऑन कर देते हैं। तुम भैंचो जाओ, वो जो भैंचो वो जो नहीं होता जब नाक वाक बंद हो जाती है, वो उसके लिए एक वो भैंचो डब्बा सा होता है वो भर रखा है, और एक ऐसे छोटा सा क्यूबिकल जो नहीं होता, बहुत छोटा सा, मतलब ऐसा लग रहा है किसी झोपड़ी में किसी ने स्टूडियो बना रखा है जहाँ पे बस्ती के हस्ती जैसे गाने रिकॉर्ड होते हैं, उसके बीच में बाढ़ दिया है, वहां पे बैठ जाओ बस, वहां पे दो लड़के बैठे हुए हैं ऑलरेडी। और फिर क्या होता है ना, ऐसे जो जिम्स होते हैं ना जो मतलब स्मॉल टाउन्स में होते हैं, यहाँ पे आती है भीड़, भीड़ बहुत ज़्यादा भीड़, बहुत हद पार भीड़ आती है भाई, हद पार। इन लोगों को लगता है बहन चोद हाँ भाई अब हो गई ना मेरी जॉब, अब मैं जाऊंगा बहन चोद, अब मैं जाऊंगा भाई, मुझे घर पे नहीं बैठना भाई, मैं सुबह तो आ नहीं सकता, मैं अब आऊँगा भाई। मेरा ना मुंह मत खुलवाओ। एक तो सुबह भी भीड़ आती है, शाम को भी भीड़ आती है। भीड़ बताऊँ कब नहीं आती, ये होता है बारह से चार के बीच में, और उस टाइम पे ना जिम में आते हैं सबसे ज़्यादा नल्ले पर रिप्ड लोग, सबसे ज़्यादा नल्ले और रिप्ड, सबसे अच्छी बॉडी वाले लड़के आते हैं उस टाइम पे, और औरतें मतलब जिनकी रीलें आती हैं बारह से चार के बीच में, ठीक है। पर पता नहीं भाई उस बारह से चार के बीच में ना पूरे टाइम बहनचोद जिम में बहनचोद अचार की स्मेल आ रही होती है कि ट्रेनर वेनर सब छोड़ देते हैं भाई, अपना अचार रोटी खा रहे होते हैं, उबले अंडे के छिलके पड़े हुए होते हैं इधर उधर। बहनचोद रेप लगा रहा है, बोल रहा बहनचोद आ रहा हूँ भैया, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, दो मिनट रुक जाओ। बहनचोद मिड रैप के बीच में भाई ऐसे बेंच रुकी हुई है, वो बहनचोद हल्दी वाले हाथों से ऐसे लगा के कर रहा है, आधा आधी दाल इधर लग गई लड़के के। भाई पूरा एक तो जिम ना महक रहा होता है भाई लहसुन से, ऐसा लगता है बहनचोद इनका खाना ना यहीं पर ही बनाते हैं, मतलब दाल बाहर से आती है और ये लोग छौंक यहाँ पे लगाते हैं भाई जिम में बिना एग्जॉस्ट के। भाई मेरे को याद है मेरा जो दूसरा, मेरा जो सबसे फेवरेट जिम था ना वो था भाई ब्लू रे, सबसे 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 फेवरेट पहला जो था भाई। वहाँ पे ना एक्सरसाइज करते करते हम लोगों के साथ में ना वो हमारे साथ ना टिप्स टिप्स शेयर करता था बंदी पटाने की, और वो बताता था भाई वो औरतों से कैसे बात करता है। तो हमारा जो ट्रेनर था वो बहनचोद बहुत बल्क, एकदम मोटे वोटे हाथ भाई, शोल्डर भरे हुए, ये वो बॉडी वॉडी, और कहता भाई एक दिन आके, भाई तुम्हारी तो अभी उम्र है भाई, तुम ही नहीं कर रहे तो हमें करना पड़ता है, समझ रहे हो। मैं बोला मतलब भैया, बोलता है नहीं भाई तुम तुम्हारे तुम्हारी लड़कियां तुमने छोड़ दी। मैं बोला भैया मैं सोलह का हूँ। फिर कहता हाँ भाई बात तो है भाई। उस बंदे की सोलह साल की गर्लफ्रेंड थी, बंदा था शायद से छब्बीस का।